जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप पूरे साल मेहनत करते हैं, खून पसीना बहाते हैं, बिजनेस करते हैं, जॉब करते हैं और साल के लास्ट में आपको पता लगता है कि आपको तो इतने रुपए का टैक्स देना पड़ेगा, तो काफ़ी दुख होता है। और आपको ये भी पता होगा कि income tax के अंदर बहुत ही लिमिटेड सी बेनिफिट्स हैं, एग्जम्पशंस हैं, डिडक्शंस हैं, वो आपको मिलते हैं, तो वो आपके ऑलरेडी फुल हो जाते हैं, उनका आप ज़्यादा बेनिफिट नहीं ले पाते हैं। तो सेक्शन 80C आपको पता होगा income tax के अंदर मेन टैक्स सेविंग का जो टूल है, उसके अलावा ज़्यादा आपको टैक्स सेविंग नहीं मिलती है। लेकिन इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम आपको बताएंगे 80C के अलावा कहां कहां पर कैसे कैसे आप अपनी टैक्स की सेविंग कर सकते हैं, टैक्स की प्लानिंग कर सकते हैं, ताकि आपको कुछ तो कुछ कम आपका टैक्स वहां पे लगे और आपको जो है फ्यूचर के अंदर जो है ज़्यादा बेनिफिट मिल जाए, आपके जेब में दो रुपये फालतू बचे। तो देर ना करते हुए चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों जो टैक्स प्लानिंग का जो हम मेथड बताने वाले हैं वो है गिफ्टिंग। गिफ्ट या उपहार हर व्यक्ति को लेना अच्छा लगता है, हर व्यक्ति को देना अच्छा लगता है, लेकिन income tax को अच्छा नहीं लगता है, इसलिए काफ़ी सारे रूल इसके ऊपर बना रखे हैं। नॉर्मली होता क्या है दोस्तों, अगर आप एक सैलरीड एम्प्लॉयड हैं और आपको अगर अच्छी अमाउंट में सैलरी आ रही है, अगर आप 10 लाख से ज़्यादा की सैलरी कमाते हैं और आपका खर्चा नहीं होता है, तो वो सारा का सारा पैसा आपके सेविंग अकाउंट में पड़ा रहता है और उस सेविंग पर जो भी इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों वो आपकी इनकम में जुड़ जाता है। दस हज़ार के अलावा आपको उसके ऊपर भी तीस परसेंट टैक्स देना पड़ जाता है। अगर आप एफ डी करवा लेते हैं उस पैसे की, तो दोस्तों आपको पता होगा कि स्वीप अकाउंट के नाम से एक एफ डी होती है, उसके ऊपर भी डिटेल में वीडियो है हमारी, वो अगर आपने नहीं देखी है तो ज़रूर देखें कि सेविंग अकाउंट में एफडी का ब्याज आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो अगर आप एफडी भी करवा लेते हैं दोस्तों तो भी आपको अगर पाँच परसेंट एफ डी का अगर आपको इंटरेस्ट वहां पे मिलता है तो तीस परसेंट टैक्स लग गया तो डेढ़ परसेंट तो आपका एफडी के अंदर जो है आपका जो टैक्स देना पड़ जाएगा, साढ़े तीन परसेंट ही बचेगा। तो आप क्या कर सकते हैं दोस्तों, जो भी एक्सेस अमाउंट आपके खाते में पड़ी रहती है, दो चार पाँच लाख दस लाख रुपए जो भी आपके खाते में एक्स्ट्रा पड़ा है, उस पैसे को आप गिफ्ट दे सकते हैं। किसको गिफ्ट दे सकते हैं दोस्तों, दो जनों को आप गिफ्ट नहीं दे सकते हैं। एक तो आपके स्पाउस, अगर आप हस्बैंड हैं तो अपनी वाइफ को गिफ्ट नहीं दे सकते हैं, और अगर आपका एक माइनर चाइल्ड है, अठारह साल से कम का बच्चा है, उसे गिफ्ट नहीं दे सकते हैं, क्योंकि दोस्तों क्लबिंग ऑफ इनकम का जो प्रोविजन है यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। उस कमाई के ऊपर, उस, उस अमाउंट के ऊपर जो भी कमाई होगी वो आप ही की मानी जाएगी। तो हम क्या कर सकते हैं, अगर आपका मेजर चाइल्ड है दोस्तों, अठारह साल से ज़्यादा का कोई बच्चा है, उसको वो अमाउंट है आपके खाते में पाँच लाख रुपए पड़ी है, वो गिफ्ट दे सकते हैं। आप अपने पेरेंट्स को गिफ्ट दे सकते हैं। अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन है तो सोने पे सुहागा हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि उनको सीनियर सिटीजन को लगभग हर इन्वेस्टमेंट पर ज़्यादा रिटर्न मिलती है। तो उस जो आप गिफ्ट देंगे पैसा, उसके ऊपर जो भी कमाई होगी दोस्तों वो आपकी इनकम में नहीं मानी जाएगी, वो आपके पेरेंट्स की इनकम में मानी जाएगी। अगर आप अपने दोस्तों दस लाख रुपए का गिफ्ट दे देते हैं पेरेंट्स को या अपने अठारह साल से ज़्यादा के बच्चे को, तो उसके ऊपर आपको अगर आठ परसेंट के हिसाब से अगर आपको एफडी का जो है इंटरेस्ट मिलता है तो अस्सी हज़ार रुपये दोस्तों आपको जो मिल जाएंगे। उनकी इनकम ढाई लाख से कम है तो उनको कोई टैक्स नहीं देना है और आपका अस्सी हज़ार पर तीस परसेंट चौबीस हज़ार रुपये टैक्स इस इस तरीके से आप बचा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप गिफ्ट डीड बनाना ना भूलें ताकि इन फ्यूचर में डिपार्टमेंट आपसे या गिफ्ट लेने वाले से पूछे तो उसको जस्टिफाई हम कर सकते हैं और साथ में ही क्लबिंग ऑफ प्रोविजन का भी ध्यान में रखना है। बाद में दोस्तों जो नेक्स्ट आपका जो बेनिफिट है वो एच आर ए के नाम से होता है, हाउस रेंट अलाउंसेज। जैसे कि आपको पता होगा अगर आप जॉब कर रहे हैं, सैलरीड एम्प्लॉयड हैं, तो बड़ी-बड़ी कंपनियां दोस्तों आपको बाहर जयपुर, दिल्ली, मुंबई मेट्रो सिटीज़ में भी बुलाती हैं और वहां पे आपको रहना पड़ता है। बहुत सारे लोगों का दोस्तों वहां पे घर नहीं होता है, वो किराए के मकान पे रहते हैं। और दूसरा जो दोस्तों कंपोनेंट है वो है आपको सैलरी के साथ में एच आर ए भी वो देते हैं। अगर आपकी दस लाख रुपये सैलरी है तो दोस्तों तीन चार पाँच लाख रुपये तक आपको एच आर ए का कंपोनेंट उसके अंदर मिलता है या एक्स्ट्रा मिलता है। तो आप क्या कर सकते हैं, तीन चीज़ों में से जो भी कम है उसका आपका जो है एच आर ए का क्लेम ले सकते हैं दोस्तों। जितना एच आर ए आपको मिला, एच आर ए रिसीव्ड, आपने कितना रेंट पेड किया, रेंट पेड, और इसके बाद में दोस्तों rent paid minus ten percent of income, income के अंदर बेसिक प्लस डी आ जाता है दोस्तों आपका। तो इन तीनों में से जो भी कम होता है वो आप एच आर ए की क्लेम कर सकते हैं। एच आर ए के ऊपर भी हमने एक डिटेल में वीडियो बना रखी है, क्या होता है, कैसे होता है और कैसे उसका बेनिफिट आप ले सकते हैं, उसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देते हैं। एच आर ए को बारीकी से आप समझ सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों बहुत सारे लोगों का दो तीन चार लाख रुपए तक का एच आर ए एग्जम्प्ट हो जाता है। ये कोई डिडक्शन नहीं है सेक्शन 80C डी की तरह, ये एग्जम्प्ट इनकम होती है सेक्शन टेन के अंदर दोस्तों। तो आपको एग्जम्प्ट इनकम में दिखानी है और इतनी इनकम आपकी कम हो जाती है। तो दूसरा एक तो मैंने बता दिया दोस्तों आपको एच आर ए मिल रहा है। बहुत सारी कंपनियां या एम्प्लॉयर होते हैं जिन्हें एच आर ए नहीं मिलता है, एम्प्लॉय होते हैं। और ऐसे भी बहुत सारे व्यक्ति हैं दोस्तों जो कि जॉब नहीं कर रहे हैं लेकिन बिजनेस कर रहे हैं, बाहर जा कर के कहीं पर मान लो अपने होम टाउन को छोड़ करके कहीं पे बिजनेस कर रहे हैं, वो किराए के मकान पे रहते हैं, या ऐसा कोई एम्प्लॉय जिसे एच आर ए नहीं मिलता है, उनके लिए भी यहाँ पे टैक्स सेविंग का एक एटी जी जी सेक्शन निकाला है income tax ने, जिसके अंदर कि आप मैक्सिमम साठ हज़ार रुपये की छूट ले सकते हैं, पाँच हज़ार रुपये पर मंथ, या आपने जो भी रेंट पेड किया माइनस दस परसेंट ऑफ इनकम या पच्चीस परसेंट ऑफ इनकम, इन तीनों में से जो भी कम होगा, मतलब आप मैक्सिमम साठ हज़ार रुपये की छूट है सेक्शन एटी जी जी में ले सकते हैं अगर आपको एच आर ए नहीं मिलता है, अगर आप सैलरीड एम्प्लॉयड नहीं है, अगर आप बिजनेस करते हैं, दुकानदार हैं, तो भी सेक्शन एटी जी जी का जो है दोस्तों आप आ, क्लेम ले सकते हैं। इसके लिए फॉर्म टेन आई बी भरना पड़ेगा आपको, लेकिन आपका कुछ ना कुछ टैक्स जरूर बच जाएगा। इसके बाद में जो नेक्स्ट जो ट्रिक है या दोस्तों आप जो यूज कर सकते हैं वो है Set off and carry forward. हम भगवान से दुआ करते हैं कभी भी आपको लॉस ना हो, लेकिन फिर भी आपको कभी लॉस हो जाता है तो उस लॉस को दोस्तों आप income tax डिपार्टमेंट उसकी भरपाई करने के लिए हमेशा तैयार रहता है। आपको पता होगा income tax डिपार्टमेंट आपके प्रॉफिट में अगर आपसे लाभ टैक्स मांगता है तो आपके लॉस में भी आपको कुछ ना कुछ वो बेनिफिट वहाँ पे देने वाला होता है। आपको पता होगा income tax के अंदर पांच हेड में आपको इनकम मिलती है। इनकम फ्रॉम सैलरी, आपको पता होगा सैलरी में कभी भी आपको लॉस नहीं हो सकता है। सेकंड होता है दोस्तों income from house property. House property के अंदर दोस्तों ये अब नेक्स्ट जो स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे, हाउस प्रॉपर्टी के अंदर अगर आपने होम लोन ले रखा है तो उसका जो इंटरेस्ट आप चुकाते हैं वो होम लोन के अंदर आपकी जो है लॉस हो जाता है, तो उस लॉस को किसी भी इनकम के साथ आप सेट ऑफ कर सकते हैं। तीसरा दोस्तों होता है कैपिटल गेन। अगर आपने शेयर मार्केट में काम किया है, बहुत सारे लोगों का दोस्तों हमारे पास जब डेटा आता है तो बोलते हैं हमें तो नुकसान हुआ है, और एक्चुअल में उनको नुकसान होता भी है। तो अगर इन फ्यूचर में कोई प्रॉफिट अगर वो कमाते हैं तो इस नुकसान का पहले फ्यूचर के अंदर एडजस्टमेंट कर देंगे और बाद में उनको टैक्स देना होता है। इसके अलावा बिजनेस होता है दोस्तों, बिजनेस भी दो तरह से होते हैं, स्पेकुलेटिव, नॉन स्पेकुलेटिव। स्पेकुलेटिव के अंदर फ्यूचर एंड ऑप्शन या इस तरह के सट्टे के जो बिजनेस होते हैं वो आते हैं, और नॉन स्पेकुलेटिव के अंदर कोई भी व्यापार आप कर रहे हैं दोस्तों, एक बिजनेस में लॉस है, दूसरे बिजनेस में आपको प्रॉफिट है, तो दोनों को आप सेट ऑफ कर सकते हैं। आपको दोनों पर जो है, दोनों को मिलाने के बाद जो इनकम आएगी उसके ऊपर आपको टैक्स देना है। और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स में आपको पता होगा वैसे भी वहाँ पे कोई लॉस नहीं होता है। तो इस तरह से आप अपनी इनकम में देख लें। वैसे तो अगर आपको लॉस हुआ है तो income tax की रिटर्न भरनी मैंडेटरी नहीं है, लेकिन अगर आप ड्यू डेट के अंदर वन थर्टी नाइन वन, जो कि आपको पता होगा बी लेटेड या रिवाइज रिटर्न आपको नहीं भरनी है दोस्तों, अगर आपने इकतीस जुलाई से पहले पहले अपनी income tax की रिटर्न भर दी है, आपको कोई लॉस हुआ है तो उस लॉस को आप आगे चार साल या आठ साल तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं। मतलब अगले साल में कोई प्रॉफिट होगा तो पहले वो लॉस घटाया जाएगा, उसके बाद कोई प्रॉफिट बचेगा, फिर उसके ऊपर आपको टैक्स देना है। इसके बाद दोस्तों हम डिस्कस करना चाहेंगे होम लोन के बारे में। आपको पता होगा घर बनाना हर एक व्यक्ति का सपना होता है, लेकिन आजकल ये सपना पूरा करना बहुत ही कठिन होता है, आसान नहीं होता है। तो बहुत सारे लोग हैं दोस्तों लोन लेकर के होम, होम लोन लेकर के अपना घर बनाते हैं। तो आप जब भी होम लोन लें तो आपको पता होगा उसकी जब ई एम आई भरते हैं, आप किस्त भरते हैं, तो उसके दो पार्ट वहाँ पे होते हैं, इंटरेस्ट और प्रिंसिपल। इंटरेस्ट दोस्तों सेक्शन 24 के अंदर दो लाख रुपए तक की छूट मिलती है और प्रिंसिपल अमाउंट होती है वो डेढ़ लाख रुपए 80C के अंदर आप क्लेम कर सकते हैं। साढ़े तीन लाख रुपए का बेनिफिट आपको दोस्तों हो जाएगा। लेकिन अगर ये लोन आप जॉइंटली ले लेते हैं, अगर आप मकान जॉइंटली बना लेते हैं तो सोने पे सुहागा हो जाएगा दोस्तों। जो अकाउंट के अंदर दोनों जॉइंट होल्डर है, लेट्स सपोज स्पाउस ने अगर आपने पति पत्नी ने आपस में जॉइंट में लोन लिया है, मकान बनाया है, मदर फादर ने, ब्रदर सिस्टर ने अगर साथ में लोन लिया है और साथ में ही मकान की रजिस्ट्री कराई है और साथ में दोनों ही जने अगर वो ईएमआई भर रहे हैं तो दोनों को दो दो लाख रुपए के इंटरेस्ट की छूट मिल जाएगी और डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के प्रिंसिपल की छूट मिल जाएगी। यानी कि दो और दो चार, डेढ़ दो और डेढ़ साढ़े तीन लाख रुपए और साढ़े तीन लाख रुपए दोनों ही को एप्लीकेंट है अपना जो है टैक्स सेविंग कर सकते हैं। साढ़े तीन लाख रुपए का दोस्तों अगर आप तीस परसेंट टैक्स स्लैब में आते हैं तो आपको काफ़ी बचत हो जाएगी। तो इस तरह से अगर आप घर बनाने वाले हैं, होम लोन लेने वाले हैं, तो कोशिश करें कि आपको जॉइंट होम लोन लेना है ताकि डबल बेनिफिट आप यहाँ पे ले पाए। इसके बाद में आपको पता होगा पढ़ाई जीवन का आधार है। अगर आपने जॉब लग गए हो, बिजनेस कर रहे हो, लेकिन फर्दर स्टडी आप कर सकते हैं, आपके स्पाउस कर सकते हैं, आपके चिल्ड्रन कर सकते हैं। और कई बार क्या होता है दोस्तों, महंगी महंगी पढ़ाई है आजकल। अगर आपको पढ़ाई करने के लिए, बच्चों को पढ़ाने के लिए, खुद को पढ़ाने के लिए पैसा नहीं है तो बैंक आपको लोन दे देता है। और जब उस लोन को आप चुकाते हैं तो दोस्तों उसके अंदर जो इंटरेस्ट का कंपोनेंट होता है, सेक्शन 80E एजुकेशन लोन उसको बोलते हैं, उसके अंदर जितना भी आप इंटरेस्ट है चुकाएंगे दोस्तों वो income tax के अंदर आपको एग्जाम्प्ट हो जाएगा, उसकी भी छूट मिल जाएगी। तो इस तरह से आप अपनी पढ़ाई का सपना भी पूरा कर सकते हैं, आपको बैंक लोन भी दे सकता है और उस लोन पर भरा गया जो भी इंटरेस्ट है income tax के अंदर आप उसकी भी छूट ले सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों आपको पता होगा लोकल लेवल पर बहुत सारी संस्थाएं, ट्रस्ट, एनजीओ, सेक्शन 8 की कंपनीज बनी होती है जो कि लोकल काम करती है, भलाई का काम करती है, चिकित्सा, शिक्षा, एजुकेशन इनके ऊपर काम करती है। और ये आपने देखा होगा कि वहाँ पे लिखा होता है कि हमारी संस्था धारा 80 जी के अंतर्गत रजिस्टर्ड है, हमें दिया गया दान आपको income tax बचा सकता है। तो इस तरह से दोस्तों income tax का सेक्शन 80 जी बोलता है अगर आप किसी भी संस्था को डोनेशन देते हैं, 2000 से ज़्यादा की डोनेशन आप कैश में नहीं दे सकते हैं दोस्तों। अगर आपने किसी को डोनेशन दी है तो वो डोनेशन सेक्शन 80 जी के तहत आपको income tax आपका छोड़ देगी। इस 80 जी के अंदर आपने ध्यान दिया होगा पिछले दो सालों में PM care fund, CM care fund और काफ़ी तरह के फंड्स गवर्नमेंट के होते हैं, ये भी 80 जी के अंदर रजिस्टर्ड होते हैं। अगर आप इन संस्थाओं को चंदा देते हैं, डोनेशन देते हैं, तो उतने रुपए की इनकम आपकी कम हो जाएगी। लेकिन आपको चंदा देने से पहले उस संस्था से कन्फर्म कर लेना है कि आपकी विद लिमिट या विदाउट लिमिट है ये संस्था। कई बार दोस्तों विद लिमिट होती है। विद लिमिट का मतलब है कि आप अपनी ग्रॉस टोटल इनकम का या अपनी इनकम का 10% तक ही क्लेम कर पाएंगे। अगर आपकी सारे डिडक्शन लेने के बाद में इनकम 7 लाख रुपए है तो सत्तर हज़ार रुपये की छूट आप ले पाएंगे और इसके लिए आपको डबल डोनेशन देनी पड़ती है दोस्तों। अगर आपने एक लाख चालीस हज़ार की डोनेशन दी तो उसकी फिफ्टी परसेंट की आपको छूट मिलेगी। तो इस तरह से कुछ कैलकुलेशंस होती है 80 जी की, उनको आपको ध्यान में रखना है और आप टैक्स सेविंग कर सकते हैं। आपको पता होगा दोस्तों बहुत सारी संस्थाएं तो स्पेशली इसी पर्पज़ से बनी होती है कि हम लोगों का टैक्स बचा सकें इनडायरेक्टली, तो वो आप उनसे खुलकर बात कर सकते हैं कि हमने हमारा टैक्स बचाना है तो हमें कैसे आप हेल्प कर सकते हैं। इसके साथ में ही सेक्शन 80 जी जी सी होता है दोस्तों, पॉलिटिकल पार्टी।
आपको पता होगा 80G के अंदर तो इन्होंने काफ़ी लिमिट्स वगैरह रख रखी है, लेकिन 80GGC political party खुद के ऊपर जब भी कोई रूल बनाता है तो दोस्तों वो बहुत ईजी रूल बनाता है और खुद के फ़ायदे के लिए बनाता है। तो आप पॉलिटिकल पार्टी को जितना भी डोनेशन देंगे, जितना भी चंदा देंगे, सारा का सारा आपका टैक्स फ्री हो जाएगा और उसके अंदर आपको सौ परसेंट डिडक्शन मिल जाएगी। अगर आपकी इनकम सात लाख रुपये है, दो लाख रुपये आप पॉलिटिकल पार्टी को चंदा दे देते हैं दोस्तों, तो दो लाख रुपये की छूट मिल जाएगी, पाँच लाख रुपये आपकी इनकम आ जाएगी, पाँच लाख रुपये पे आपको कोई भी टैक्स नहीं देना है। तो इस तरह से सेक्शन 80G और 80GGC किसी भी local political party, trust, NGO संस्था, सेक्शन 8 की कंपनी से आप मिलकर के डिस्कस करके उन्हें चंदा दे सकते हैं और अपना टैक्स है जो बचा सकते हैं। इसके बाद में दोस्तों एनपीएस यानी new pension scheme, national pension scheme जो होती है, उसमें आपको पता होगा एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों कंट्रीब्यूशन करते हैं। एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन 80C के अंदर डेढ़ लाख में आ जाता है और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन 80CCD 2 के अंदर आपको छूट मिल जाती है। लेकिन पचास हजार रुपए की एडिशनल डिडक्शन आप 80CCD 1B के अंदर खाता खुलवा करके ले सकते हैं। इसमें कोई भी व्यक्ति अकाउंट खुलवा सकता है दोस्तों 80CCD 1B के अंदर, और पचास हज़ार रुपये आपको जो है टैक्स की छूट मिल जाएगी। अगर आप 10% जो 10 लाख से ऊपर की इनकम में आते हैं, 30% टैक्स स्लैब अगर आपका आता है तो पचास हज़ार का 30% पंद्रह हज़ार रुपये आप डायरेक्ट टैक्स बचा सकते हैं। तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है पैंतीस हज़ार हुई और आपके पचास हज़ार रुपये उसी दिन ही वो बढ़ जाते हैं। 80CCD 1B के अंदर भी आप क्लेम का सोच सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको पता होगा बहुत सारे लोग शेयर मार्केट के अंदर ट्रांजेक्शन करते हैं, म्यूचुअल फंड के अंदर जो है लेन देन करते हैं। और income tax का जो पहले सेक्शन जो होता था दोस्तों, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन सारा का सारा माफ़ होता था, इक्विटी के अंदर कोई भी कमाई करेंगे वो सारा माफ़ होता था। लेकिन पिछले दो सालों से ये एक लाख रुपए लिमिट कर दी गई है कि मतलब एक लाख रुपए तक का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन आपको हर साल माफ़ हो जाएगा। लेकिन आपको पता होगा जो शेयर मार्केट के अंदर अगर आपने कोई शेयर होल्ड कर रखे हैं तो आपको दो तरह के गेन होते हैं, रियलाइज्ड और अनरियलाइज्ड। अनरियलाइज्ड का मतलब है आपने पैसे तो कमा लिए हैं, रेट तो बढ़ गए हैं, लेकिन अभी तक वो सौदा आपने बेचा नहीं है, वो शेयर्स आपने बेचे नहीं हैं। तो दोस्तों जब तक आप उनको बेचेंगे नहीं आपको टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन बहुत सारे लोग हैं दोस्तों जो शेयर्स वगैरह काफ़ी लेके रखते हैं, तो साल के लास्ट में उनको अपने जो पोर्टफोलियो का रिव्यू करना है। पोर्टफोलियो का रिव्यू मतलब दोस्तों कितने शेयर पड़े हैं हमारे पास, कितने रुपए में कौन से शेयर से कितना इनकम बन रही है, कौन से share long term capital gain दे रहे हैं, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन दे रहे हैं। अगर आपको लगता है कि मेरे कुछ शेयर हैं उनको अगर मैं आज बेच देता हूं फरवरी या मार्च के अंदर तो मेरे को मेरे को एक लाख रुपए का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो जाएगा, तो आपको पता होगा वो सारा का सारा कैपिटल गेन आपका माफ़ हो जाएगा और वो शेयर बेच करके आप वापस से उसी शेयरों में एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि आपका जो वहाँ पे एक लाख रुपए भी माफ़ हो गया और आपको उसी रेट पर वापस से वो शेयर हैं मिल गए हैं। तो आपको अपना रिव्यू कर लेना है दोस्तों पोर्टफोलियो। ये कैपिटल गेन के मामले में जो इक्विटी पे आप बेचते हो दोस्तों उस पर एप्लीकेबल होते हैं। तो इस तरह से और म्यूचुअल फंड जो होते हैं आपके ई एल एस एस, वो भी तीन साल के बाद में आपको जो है उसके अंदर टैक्स सेविंग का जो बेनिफिट मिल जाता है, तो आपको ये भी दोनों चीज़ें ध्यान में देनी। इसके बाद में दोस्तों हेल्थ इज वेल्थ आपने सुना होगा। अगर आप अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रखेंगे तो फ्यूचर में जाकर के दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आप हेल्थ इंश्योरेंस जरूर करवाइए, किसी भी कंपनी से कंपेयर करिए, रेगुलर चेकअप आप जरूर कराइए। income tax का सेक्शन 80D बोलता है अगर आप साठ साल से ज़्यादा हैं तो पचास हज़ार रुपये तक के हेल्थ इंश्योरेंस की छूट ले सकते हैं। साठ साल से कम है तो पच्चीस हज़ार रुपये तक के हेल्थ इंश्योरेंस की छूट ले सकते हैं। अगर आप अपने पेरेंट्स का हेल्थ इंश्योरेंस करवाते हैं दोस्तों तो पच्चीस, अगर वो साठ साल से ज़्यादा है तो पचास हज़ार रुपये की उनकी भी छूट ले सकते हैं। तो इस तरह से आपको हेल्थ इंश्योरेंस करवाना है और उसके ऊपर जो प्रीमियम भरते हैं उसकी भी आप income tax में छूट ले सकते हैं। इन फ्यूचर में आपको कभी किसी मेडिकल असिस्टेंट की ज़रूरत पड़ती है तो हेल्थ इंश्योरेंस वाले अपने आप वो पैसा देंगे, साथ में आपको income tax भी बच जाएगा। इसके साथ में दोस्तों आपको पता होगा कि जो रेगुलर चेकअप आप करवाते हैं अपना पेरेंट्स का, वो भी पाँच हज़ार रुपये तक आपको जो है income tax के सेक्शन 80C में छूट मिल जाएगी। ये पाँच हज़ार रुपये इस पच्चीस हज़ार या पचास हज़ार की लिमिट के अंदर ऑलरेडी इंक्लूड होते हैं। इसके बाद दोस्तों सेक्शन 80C की बात हम लास्ट में कर ही लेते हैं। बहुत सारे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे होते हैं, L I C, tuition fees, P P F, G P F, E P F और भी न जाने tax saver एफ डी होती है, ई एल एस एस होते हैं। सेक्शन 80D की बात कर ली, 80DD की बात कर लेते हैं, डी डी बी की बात कर लेते हैं, एटी यू की बात कर लेते हैं। अगर किसी भी व्यक्ति का सेविंग अकाउंट है तो सेक्शन 80TTA की बात कर लेते हैं, जहां पे दस हज़ार रुपये तक का आपको जो है income tax में छूट मिल जाएगी। आप सीनियर सिटीजन है तो सेक्शन 80TTB की बात कर लेते हैं, जहां पे पचास हज़ार रुपये सेविंग प्लस एफडी दोनों का ब्याज मिलाकर के आपको छूट मिल जाएगी। और भी बहुत सारे के बेनिफिट होते हैं दोस्तों, आपको उन सभी को यूज़ करना है। अगर आप पीपीएफ अकाउंट में अपना खाता खुलवाते हैं तो उससे होने वाली इनकम भी आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा। और भी कोई इन्वेस्टमेंट दोस्तों हमारे द्वारा कोई ट्रिक है, कोई टिप है, वो डिस्कस करनी रह गई है तो आप भी ज़रूर कमेंट करके बताएं, ताकि हम हमारे जो फॉलोअर, सब्सक्राइबर्स, व्यूअर्स हैं उन्हें भी पता लगे। और इन सभी को आपको जो जितनी भी डिस्कशन हमने यहाँ पे की है उनको आपने अमल में लाना है और अपना जो टैक्स है वो कम से कम करना है, ताकि आपका जो ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें दोस्तों, हमारा हौसला बढ़ाएँ, क्योंकि सब्सक्रिप्शन का कोई भी पैसा नहीं लगता है और इस तरह का कंटेंट हम फ्यूचर में भी आपके लिए लाते रहेंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चाहने वालों में भी इसे शेयर करना है। थैंक यू सो मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।